स्कैफोल्डिंग का मतलब होता है मचान। मचान का मतलब आपने कई बार ऐसे कई इमारतें देखी होगी जिन इमारतों के निर्माण की प्रक्रिया के दौरान चारों तरफ ऐसी बल्लियाँ लगी हुई रहती हैं, लकड़ी की ऐसे फटकड़े लगे हुए रहते हैं जब वो इमारत बनती है तो, और जैसे इमारत बन जाती है उन बल्लियों को हटा दिया जाता है। तो उन लकड़ी के फट्टों का उपयोग ये रहता है कि जब इमारत का निर्माण हो रहा है उस वक्त इसको आधार प्रदान करें। हमारे संज्ञान की इमारत के निर्माण में भी जो चीजें आधार प्रदान करती है उन्हें क्या कहा जाता है? स्कीमा। इसको टेक्निकल भाषा में बात करूँ तो ऐसे समझ लो दिमाग के अंदर एक फोल्डर बना हुआ है और इस फोल्डर का उपयोग है कि आपके दिमाग में किसी भी चीज को लेकर कोई भी कॉन्सेप्ट आ रहा है वो सारा इस फोल्डर के अंदर जा रहा है। एक स्टेटमेंट आता है, क्या स्कीमा में परिवर्तन संभव है? बिल्कुल साहब, स्कीमा के अंदर परिवर्तन संभव है। स्कीमा जो है उसमें परिवर्तन संभव है। अब ये स्कीमा में परिवर्तन होता कैसे है समझने की चेष्टा करो एक बड़े, बड़े सरल से कॉन्सेप्ट से। एक छोटा बच्चा था, उसको टीचर ने बुलाया, बेटे इधर आओ, गाय पर निबंध लिखो। उस बच्चे ने लिखना शुरू किया, गाय हमारी माता है, गाय हमें दूध देती है, गाय एक शाकाहारी पशु है, गाय के चार पैर होते हैं, गाय के दो सींग होते हैं, गाय सफेद रंग की होती है। गुरुजी बोले, बेटा अटीना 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 अटीना, निबंध देखते हैं, वो क्या लिख रखे है? गुरुजी गाय हमारी माता। अरे माता तो ठीक है, नीचे क्या लिख रखे है? बोले गुरुजी गाय दौड़ी होती है, सफेद होती है। है सफेद होती है, बेवकूफ है क्या? हाँ गुरुजी मैं तो सफेद गाय देखी हूं, हमारे घर में तो सफेद गाय बंधी हुई है। पागल है क्या, गाय काली भी होती है, गाय भूरी भी है। गुरुजी काली भूरी भी होगा गाय, सही बताओ। बोला हाँ चल मेरे साथ। और गुरुजी उसको टम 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 करते हुए ले जाते हैं अपने साथ। गुरुजी अपने घर ले जाते हैं और अपने घर ले जाके दिखाते हैं, बोले बेटा ये कौन से रंग की गाय? गुरुजी आ तो भूरी है। आ कौन से? गुरुजी आ काली है। आ कौन से? गुरुजी आ तो अनाचित कबरी है, दो रंग से ही अंदर तो। तो भाई साहब टीचर को ये सारी बात बताई टीचर ने, तो टीचर ने इस बच्चे से कहा बेटा आप क्या समझा? बोले गुरुजी अब मैं बिल्कुल समझ गया हूं कि गाय तो अलग अलग रंग की होती है। तो अगली बार निबंध में क्या लिखेगा? गुरुजी अगली बार निबंध में चार लाइन और लिख देंगे। तो इसका मतलब उस बच्चे को पहले पता नहीं था, उस बच्चे को पहले पता नहीं था कि गाय जो है वो और रंग की भी हो सकती है, लेकिन टीचर के बताते ही उसने अपने संज्ञान में विकसित किया और अपने जो नॉलेज है उसमें गाय को लेकर जो चीजें पहले से इंक्लूडेड थी, गाय को लेकर उसके संज्ञान में उसके स्कीमा में जो चीजें फिट थी उनमें चार चीजें और जोड़ दी उसने। ठीक है, तो भाई बात समझ में, यह स्कीमा होता है। इसको इस उदाहरण से याद करोगे जिंदगी भर नहीं भूलोगे कि स्कीमा क्या होता है, कैसे बदलता है। छोटी सी चीज है, मेरे ख्याल से सबको समझ में आ गई होगी।